ये चिल्ड्रन, मैंने यहाँ पर एक छोटा सा डायग्रामेटिक, अ, इसकी साइकिल बनाई है, C3 cycle और calvin cycle की। तो सबसे पहले जो शुरुआत होगी वो हमारी यहाँ से होगी। ये है राइबुलोज बिस फॉस्फेट, ओके। ये क्या करेगा, ये सबसे पहले सी ओ टू को एक्सेप्ट कराएगा और सी ओ टू के संग एच टू ओ भी एक्सेप्ट करेगा। ये आया कहाँ से सी ओ टू, फ्रॉम द, कहाँ से आया, एटमॉस्फेयर से। ये सी ओ टू हमें मिला कहाँ से, ये मिला हमें एटमॉस्फेयर से। आपको मालूम है मॉइस्चर और सी ओ टू दोनों, वाटर तो पहले प्लांट्स एब्जॉर्ब करते ही हैं, सी ओ टू, अ, एयर से आ रही है कंसंट्रेशन, और जब सी ओ टू का कंसंट्रेशन बढ़ता है तभी ये calvin cycle होती है। ओके, तो इतना तो सब हो गया, ये, अ, यहाँ पर हो गया। जी, अ, राइबुलोज जो होगा वो सबसे पहले इस सी ओ टू को एक्सेप्ट करता है और किसकी, अ, प्रेजेंस में करता है, ये रूबिस्को एंजाइम है, इसकी प्रेजेंस में ये इसको, अ, एक्सेप्ट करता है और इसको एक्सेप्ट करके ये बनाएगा पीजीए पहला। ये फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है जो कि ये है three carbon, three carbon molecule. Okay, तो ये तीन कार्बन का मॉलिक्यूल है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। अब ये फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो होता है इसको हम कहते हैं, ये सी ओ टू को एक्सेप्ट करने को, इस प्रोसेस को हम कहते हैं कार्बोक्सीलेशन, जो कि मैंने यहाँ लिखा है। इसको मैं लिख देखती हूँ कार्बोक्सी, कार्बोक्सी इस प्रोसेस को, because Ruby, R U B P accept the C O two from the atmosphere, और जब सी ओ टू का कंसंट्रेशन जब बढ़ जाता है प्लांट्स के अंदर तब ये प्रोसेस शुरुआत होती है जिसको कार्बोक्सिलेशन हो कहते हैं। कार्बन को एक्सेप्ट कर रहा है ना, इसलिए कार्बोक्सिलेशन। ओके, तो पहला जो स्टेबल कंपाउंड बना वो बना हमारा एसिड, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, जिसमें कि तीन कार्बन के मॉलिक्यूल हैं। अब आर यू बी पी, अ, ये आर यू बी पी जो है ये पांच कार्बन वाला कंपाउंड है और एक कार्बन मिला सी ओ टू से। ये रूबिस्को, राइबुलोज बिसफॉस्फेट ये जो है ये है हमारा फाइव कार्बन मॉलिक्यूल, पांच कार्बन का मॉलिक्यूल है और एक कार्बन इसे मिला किससे, सी ओ टू से, तो प्लस वन कार्बन एक्सेप्ट। कहाँ से एक्सेप्ट करा इसने, इसने एक्सेप्ट करा from the C O two, from the C O two से। तो ये टोटल कितने कार्बन हो गए इस पे, राइबुलोज बिसफॉस्फेट मतलब फॉस्फोग्लिसरिक एसिड पे नाउ सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल्स पहुंच गए। तीन, अ, छः कार्बन का मॉलिक्यूल ये फॉस्फोग्लिसरिक एसिड है।
ये तीन कार्बन का मॉलिक्यूल है, लेकिन छह कार्बन यहाँ पर मौजूद हैं अभी इस समय। लेकिन यहाँ पर है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जिसपे तीन कार्बन है और यहाँ दिखा रहा है छह कार्बन यहाँ पर होने चाहिए। इट मीन कि यहाँ पे इसके पीजीए के जो मॉलिक्यूल होंगे वो दो होंगे, टू इंटू थ्री, तभी तो सिक्स मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन से होंगे ना, तभी तो कार्बन के कितने मॉलिक्यूल बनेंगे। तो हम यहाँ पे कितना लेंगे पीजीए के, two molecule, two molecules of PGA को लेंगे, तब हमारे पास छह कार्बन बन जाएंगे। यहाँ तक सब कुछ सही चला और प्रोसेस भी कार्बोक्सिलेशन होता है, है ना, यहाँ तक सब कुछ हो गया। अब इसके दो मॉलिक्यूल बनेंगे पीईए के, फॉस्फ, फॉस्फो, आ, ये मॉलिक्यूल है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के। ओके, अब जो हमारा पहला स्टेबल कंपाउंड बना उसमें कार्बन के कितने मॉलिक्यूल हैं, छः। यहाँ पे कार्बन के कितने मॉलिक्यूल हो जाएंगे, छः मॉलिक्यूल हो जाएंगे, है ना। अब हम चलते हैं आगे कि जब हमें मालूम है अब होगा हमारा कौन सा फेस आएगा, ये होगा हमारा रिडक्शन। रिडक्शन, ये जैसे मैंने यहाँ सेकंड स्टेप लिखा है, ये first step, it is second and it is third. अब हमारा होगा रिडक्शन प्रोसेस। क्यों? क्योंकि ये एसिड है और आ, ये क्या होगा, रिड्यूस्ड हो जाएगा, रिडक्शन प्रोसेस होगा। और रिडक्शन प्रोसेस के लिए इसको क्या मिलना चाहिए, एक फॉस्फो ग्लस, फॉस्फेट भी मिलना चाहिए। ये ग्लिसरिक एसिड, ये फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो है ये रिड्यूस्ड होके ग्लिसरल्डिहाइड बनाएगा। तो पहले जो बनेगा ग्लिसरल्डिहाइड तो बन रहा है, क्योंकि हमें मालूम है एसिड जब रिड्यूस हो जाते हैं तो ग्लिसरल्डिहाइड बनाएगा, लेकिन अभी ये प्रोसेस यहाँ तक आने के लिए, इस एल्डिहाइड को बनने, एसिड से एल्डिहाइड बनने के लिए अभी और भी प्रोसेस होना बाकी है। ये रिडक्शन प्रोसेस चल रहा है और ये भी रिडक्शन ही प्रोसेस है। ओके, ये रिडक्शन प्रोसेस चल रहे हैं, अब ये रिडक्शन के प्रोसेस में चल रहा है इस इस वाले साइकिल के अंदर। ओके, तो ये एटी, अब क्या होगा कि ये एटीपी का एक मॉलिक्यूल, ये एटीपी कहाँ से आया, ये एटीपी वहाँ से आया जो कि लाइट रिएक्शन के दौरान एटीपी और एनएडीपीएच बने थे। तो इस एक एटीपी के मॉलिक्यूल को अंदर ये रिडक्शन होगा इसका, और ये एटीपी एक फॉस्फेट ग्रुप को दे देगा। किसको दे देगा, इस ग्लिसरिक एसिड को। तो ये क्या बना देगा, <coughs> रिडक्शन होकर <coughs> वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड बनाएगा। ओके, इस वन थ्री इस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड का फिर से क्या होगा, रिडक्शन होगा। अब ये रिडक्शन कैसे होगा? अब रिडक्शन की बारी आई, किसको देने की बारी आई, जो कि NADPH प्लस और प्लस H प्लस जो कि हमारे लाइट रिएक्शन के दौरान बने थे, वो रिड्यूस्ड हो जाएगा और NADP कर बना देगा, और इस Na जो इसका हाइड्रोजन आयन मिलेगा वो हमारे पास इसको मिल जाएगा, और ये एसिड से, ग्लिसरिक एसिड से क्या, क्या बना दिया इसने, ग्लिसरल्डिहाइड बनाएगा, थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड। ये तीन, तीन मॉलिक्यूल फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड में मौजूद हैं। ओके, तो ये ग्लिसरिक एसिड से एल्डिहाइड बन गया। पहले एटीपी का मॉलिक्यूल ये मैंने आपको बता ही दिया। अब पीजीए के पास पहले से अपना एक, ये जो हमारा पीजीए बना था इसके पास तो अपना पहले से ही एक फॉस्फो, आ, फॉस्फेट का ग्रुप है, एक मॉलिक्यूल, तो इसके पास पहले से। और क्या होगा कि ये पीजीए के दो मॉलिक्यूल अब एटीपी के द्वारा, एटीपी ने भी तो अपना एक दिया, एनएडीपीएच ने भी अपना दिया, तो अब क्या हुआ, ये एटीपी अपना रिड्यूस करके आ, क्या करेगा, फॉस्फेट दे देगा। और पीजीए के पास पहले से अपने एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल, अब एक फॉस्फेट इसके पास एटीपी के द्वारा आ गया, क्योंकि पीजीए के दो मॉलिक्यूल हम यहाँ पे ले रहे हैं, जैसे मैंने बताया कि पीजीए के हम दो मॉलिक्यूल ले रहे हैं, इसलिए हमें एटीपी की, एटीपी के भी दो मॉलिक्यूल्स को लेना पड़ेगा, टू इंटू एटीपी, है ना, दो मॉलिक्यूल लेना पड़ेगा। अब दो मॉलिक्यूल जब लेंगे तो ये दो एटीपी अब किसमें टूट जाएगा, टू इंटू एडीपी में, है ना, दो गुने हो जाएंगे ये दोनों। अब दूसरा प्रोडक्ट NADPH प्लस H को लेंगे, इसके भी हमें, इसके भी हमें दो मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे, two into and two into H plus, तो ये हमें टू इंटू एनएडीपी दे देगा। अब एनएडीपी हमें मिलेगा और H प्लस आयन जो है वो नए कंपाउंड से जुड़ जाएंगे, नए कंपाउंड मतलब इससे जुड़ जाएंगे और एल्डिहाइड को बना देंगे। ये थी, तीन फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड के भी हमें क्या लेने पड़ेंगे, दो मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे। ओके, इसके, इस प्रोडक्ट के भी हमें दो मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे और ये तीन कार्बन की एक शुगर बना देगा। ये एल्डिहाइड तीन कार्बन की एक शुगर को बना देगा, जिसको हम ट्रायोज फॉस्फेट, ये तीन कार्बन की एक, it is sugar which has थ्री कार्बन, जिस पे कि तीन कार्बन है, तीन कार्बन की एक शुगर को ये बना देगा। ये तीन कार्बन कंपाउंड के भी हमें दो मॉलिक्यूल लेने पड़ेंगे, जैसे मैंने आपको बताया। इसको ट्राइस, ट्रायोस फॉस्फेट भी कहते हैं और it is called triose, triose phosphate, इसको हम ट्रायोस फॉस्फेट भी कहते हैं। ओके, अब ये ट्रायोस फॉस्फेट जो होगा, अब हमारा एक रिडक्शन हो गया, यहाँ रिडक्शन हो गया, अब हमारे पास ये बनेगा, ये प्रोसेस, ये जो हमारा आ रहा है ये वाला प्रोसेस, ये प्रोसेस हमारा होगा रीजेनरेशन। रीजेनरेशन किसका, ये बनाएगा आके नीचे ग्लूकोज का एक क्या करेगा, एक वन कार्बन वाला, वन कार्बन वाला एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल को बनाएगा। किस दौरान, इस पूरे calvin cycle के दौरान। रीजनरेशन के टाइम पे क्या होगा, तो आरयूबीपी हमें मालूम है कि पांच कार्बन वाला मॉलिक्यूल है, यहाँ है छह मॉलिक्यूल। यहाँ से हमें एक पांच कार्बन की जो रीजनरेशन के दौरान ये पांच, फाइव कार्बन वाली जो शुगर है, फाइव कार्बन शुगर जो है ये कहाँ चली जाएगी, ये हमारे पास चली जाएगी आरयूबीपी को रीजेनरेट के, रीजेनरेट करने के लिए, जो कि पांच कार्बन का मॉलिक्यूल है। और एक जो कार्बन है वो हमारे पास ग्लूकोज के मॉलिक्यूल बनाने के लिए रेडी होगा, ये वन बाई सिक्स होगा। ये पार्शन, पोर्शन जो हमारे पास एक कार्बन मिला तो ये एक कार्बन जुड़ता जुड़ता जाएगा, क्योंकि हमें मालूम है कि ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, है ना। अब ये हमारे पास कार्बन जो है ग्लूकोज, ग्लूकोज बनाने के लिए कार्बन का मॉलिक्यूल तो हमारे पास एक ही है। अब क्या करें हम, ग्लूकोज तो बना नहीं, तो ये इसको स्टोर होता जाएगा। कब तक स्टोर होता जाएगा, जबकि ये सी सिक्स नहीं हो जाएंगे। अभी हमारे पास एक कार्बन का मॉलिक्यूल ही रहा है जो कि वन बाई सिक्स है, किसका, सी सिक्स का एक बटा छठा हिस्सा है। और ये स्टोर होता रहेगा कब तक, जब तक कि यहाँ पे सी सिक्स नहीं बन जाएंगे, है ना। तो ये हमारा जो, इस तरीके से जो calvin cycle होगी, तो calvin cycle एक शुगर का मॉलिक्यूल बनाने के लिए हमें कितने calvin cycle बनानी पड़ेगी, कितनी बार calvin cycle चलानी पड़ेगी, six time, five and one, six time हमें calvin cycle चलानी पड़ेगी, तब हमें क्या मिलेगा, एक शुगर का या ग्लूकोज का मॉलिक्यूल मिलेगा। इज दैट क्लियर? ये क्लियर है? देखिए मैं सब, अ, फिर से एक बार समझ लीजिए।
कि राइबुलोज बिसफॉस्फेट जो है ये आर यू बी पी पाँच कार्बन का मॉलिक्यूल है, फाइव कार्बन का कंपाउंड का ये मॉलिक्यूल का ये फाइव कार्बन मॉलिक्यूल है। ओके, और एक कार्बन इसको मिला सी ओ टू और एच टू ओ से, सी ओ टू से मिला, जो कि ये सबसे पहला एक्सेप्टर है सी ओ टू का। किस दौरान? कार्बोक्सिलेशन के दौरान। कार्बोक्सिलेशन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये, अ, इसमें हम कार्बन को एक्सेप्ट कर रहे हैं, सी ओ टू को एक्सेप्ट कर रहे हैं, so it is called the carboxylation. Okay, अब ये फाइव कार्बन वाला जो कंपाउंड है ये सी ओ टू को एक्सेप्ट करेगा, तो यहाँ पे कार्बन के कितने कंपाउंड हो जाएंगे? सिक्स हो जाएंगे ना। तो यहाँ पे सिक्स कार्बन वाला कंपाउंड बन जाएगा, ये, ये बनेगा फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। अब देखिए नंबर ऑफ कार्बन यहाँ पर है सिक्स और यहाँ पे फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो है इसके पास है तीन कार्बन। तो हमें क्या करना पड़ेगा कि इस पीजीए को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करा देंगे, टू मॉलिक्यूल बना देंगे। इस पीजीए के हम टू मॉलिक्यूल बना देंगे, थ्री कार्बन एक बार और थ्री कार्बन एक बार, तो हमें कार्बन का बैलेंस हो जाएगा। जो छह कार्बन का ये कंपाउंड बनना चाहिए वो हम टू मॉलिक्यूल से, मतलब टू से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करा देंगे थ्री पीजीए को, तो ये यहाँ पे छह कार्बन मॉलिक्यूल आ जाएंगे। अब आगे चलते, ये तो इतना रहा हमारा कार्बोक्सिलेशन, ये वाला प्रोसेस कहलाएगा कार्बोक्सिलेशन। अब इसके बाद क्या होता है कि, अ, जो हमारा पीजीए बना, इसके बाद रिडक्शन का प्रोसेस चालू होगा और रिडक्शन के प्रोसेस में एटीपी से एडीपी बनेगा, जो कि एक फॉस्फेट का ग्रुप दे देगा एक अनस्टेबल कंपाउंड को, जो कि रिडक्शन के दौरान बनेगा। ओके, अब यहाँ पे बना हमारा वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, ये अनस्टेबल कंपाउंड है, है ना, तो रिडक्शन के दौरान बना। अब इस एटीपी का जो फॉस्फेट है वो इस वाले कंपाउंड से जुड़ गया। अब इसके बाद और देखिए कि रिडक्शन और भी चला अभी। अब ये एनएडीपी एटीपी का हमने इस्तेमाल कर लिया क्योंकि हमने लाइट रिएक्शन के दौरान बनाया था वो। अब ये एनएडीपीएच जो है, एनएडीपीएच टू कहिए, ये भी हमें दो मॉलिक्यूल इसलिए लेने पड़ेंगे क्योंकि हमें हाइड्रोजन के आयन भी तो दो चाहिए। तो यहाँ पे एनएडीपी बना, उसके भी दो मॉलिक्यूल ये एनएडीपी के रिड्यूस होके बना देगा। इतना सही है। अब ये थ्री वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरिक एसिड जो है अब यहाँ पे रिड्यूस होने होके पूरा रिड्यूस हो गया। अब इसने एक कंपाउंड बनाया जिसका नाम है थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड। आपको मालूम है एसिड जब रिड्यूस होते हैं तो क्या बनाते हैं, एल्डिहाइड बनाते हैं। अब ये एल्डिहाइड के यहाँ पे तीन मॉलिक्यूल हैं, हमें चाहिए छः, तो हम इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये थ्री फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड एक काइंड ऑफ शुगर है, it is it is a kind of sugar जो कि तीन कार्बन होते हैं इस पे और ट्राइस फॉस्फेट भी कहते हैं। इस ट्राइस फॉस्फेट को हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास छः का शुगर, छः कार्बन वाली शुगर मिल जाएगी। अब ये छः कार्बन वाली शुगर जो मिली तो एक जो इसका मॉलिक्यूल है किसका, कार्बन का, एक कार्बन का मॉलिक्यूल तो ग्लूकोज बनाने के लिए तैयार होगा या उस प्रोसेस में चला जाएगा। अभी ग्लूकोज नहीं बना है, एक साइकिल के दौरान नहीं बनता है। इसके ग्लूकोज बनाने के लिए हमें छः साइकिल बन-, करनी पड़ेंगी कैल्विन की, तब हमारे पास एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बनेगा। और जो पांच जो होंगे मॉलिक्यूल कार्बन के, वो राइबुलोज बिसफॉस्फेट को रीजनरेट करने के लिए इस्तेमाल हो जाएंगे, तो यहाँ पे ये कमी हो जाएगी। इसलिए इसका क्या है कि ये calvin cycle, calvin cycle को हमें एक ग्लूकोज को एक calvin cycle को हम सिक्स टाइम इस्तेमाल करेंगे to produce, to produce six carbon molecule और शुगर और ग्लूकोज। ओके, इस बात को आप ध्यान रखिए कि ये calvin cycle को हमें छः बार चलाना पड़ेगा, जिससे कि क्या होगा कि ये शुगर एक, अ, उसका, अ, ग्लूकोज का मॉलिक्यूल हमें मिलेगा। देखा आपने। एक बात और, यस चिल्ड्रन, एक बात और नोट करिए, ये तो मैंने बता दिया सिक्स टाइम हमें प्रोड्यूस करने पर, अ, साइकिल को चलाना पड़ेगा एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बनाने पड़े के लिए। अच्छा, एक बात बताइए कि ये calvin cycle के दौरान ये जो calvin cycle बनी या हुआ इसमें रिएक्शन, तो calvin cycle जब हम एक स्टेप मतलब एक बार हम इस साइकिल को चला रहे हैं तो हमारे कितने एटीपी खर्च हो रहे हैं, एटीपी यूज्ड, कितने एटीपी यूज हो रहे हैं इसको आप गिन के बताइए। देखिए दो एटीपी तो यहाँ पर है और एक एटीपी यहाँ पर है, तो टोटल हमारे कितने एटीपी यूज हुए, थ्री एटीपी, एटीपी यूज थ्री, है ना। अब इसी तरीके से N A D P H plus plus H plus को कितने इस्तेमाल हो रहे हैं, ये तो हमारा कितना हो रहा है, ये दो हो रहे हैं, है ना, ये हो रहे हैं हमारे टू। अब हमारे पास दो मॉलिक्यूल एन ए डी पी एच के एक साइकिल, एक बार साइकिल चलाने में इतने इस्तेमाल हो रहे हैं। अब सोचिए अगर हम ग्लूकोज को बनाने के लिए हमारे पास ये कितनी बार साइकिल चलानी पड़ेगी, सिक्स टाइम चलानी पड़ेगी, तो हम क्या करेंगे कि टोटल क्वेश्चन आता है ये कि how many Total number of ATP use during the Calvin cycle. Calvin cycle के दौरान एटीपी की संख्या कितनी होती है? आ, मतलब एक ग्लूकोज के मॉलिक्यूल बनाने के लिए कितने एटीपी की ज़रूरत पड़ती है, एक ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को बनाने के लिए कितने एनएडीपीएच की ज़रूरत पड़ती है। तो हम एटीपी, एक एटीपी के एक बार हम साइकिल चला रहे हैं तो एटीपी हमारे तीन इस्तेमाल हो रहे हैं, एनएडीपीएच हमारे दो हो रहे हैं। अब आप बताइए जब हम इसको साइकिल को सिक्स टाइम चलाएंगे तभी तो हमें एक ग्लूकोज मिलेगा। तो एक ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को बनाने के लिए हमें कितने टोटल नंबर ऑफ एटीपी की ज़रूरत पड़ती है, तो उसका आंसर आप देंगे। हम क्या करेंगे इधर कि हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे बाय द सिक्स, तो हमें नंबर ऑफ एटीपी कितने मिले हमें एटीन, और N A D P H, N A D P H two कितने मिले हमें, ये हमें मिले ट्वेल्व। तो हमें इतने नंबर ऑफ एटीपी और एनएडीपीएच टू चाहिए कितना, टू मेक वन ग्लूकोज, एक ग्लूकोज के मॉलिक्यूल को बनाने के लिए। इज दैट क्लियर? इतनी बात समझ में आ गई आपके कि हमें 18 एटीपी और एनएडीपीएच टू के 12 मॉलिक्यूल चाहिए एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल बनाने के लिए। इज दैट क्लियर? तो मेरे ख्याल से अब ये फंडा आपकी समझ में आ गया होगा, क्योंकि अब जब कभी भी कोई क्वेश्चन आएगा आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। जहाँ तक मैं उम्मीद करती हूँ मैंने काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश करी है। आके एक ग्लूकोज का जो मॉलिक्यूल बनेगा उसको बनाने के लिए हमें CALVIN CYCLE को सिक्स टाइम चलाना पड़ेगा, तब हमें C six H twelve O six मिलेगा। ओके, तो एक बार की साइकिल में हमें एटीपी की संख्या मालूम है, हम उसको छः बार चलाएंगे तो सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे और हमारे पास नंबर ऑफ एटीपी और नंबर ऑफ एनएडीपीएच टू आ जाएंगे। इज दैट क्लियर? तो मेरे हिसाब से ये सब क्लियर हो। आपको अगर नहीं समझ आता तो आप दोबारा से वीडियो चला कर देखिए। ओके।